आगरा। ईद मिलादुन्नबी 21 नवंबर को है। इस मौके पर उपुक लाइव कॉम आपको हमारे प्यारी नबी हजरत मुहम्मद सल के ज़िंदगी के बारे में बता रहा है, जिसकी पहली किस्त आप पढ़ चुके हैं। लीजिए पेश है इसकी दूसरी किस्त। आपकी परवरिश का सिलसिला थमा नहीं। दादा जान की वफात के बाद वायदे के मुताबिक आपके चचा अबू तालिब ने आपकी अच्छी परवरिश की जिम्मेदारी पूरी तरह से उठाई। आपकी नेक खसलतों और दिल लुभा देने वाली बचपन की प्यारी प्यारी अदाओं ने अबू तालिब को आपका ऐसा दीवाना बना दिया कि मकान के अंदर और बाहर हर वक्त आपको अपने साथ ही रखते, अपने साथ खिलाते पिलाते और सुलाते थे। अबू तालिब का बयान है कि मैंने कभी भी ऐसा नहीं देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने किसी वक्त भी किसी को नुकसान पहुंचाया हो या बेहुदा लड़कों के पास खेलने के लिए गए हो। आप हमेशा इंतहाई खुश अखलाक, नेक एतबार, नर्म गुफ्तार, बुलंद किरदार और औला दर्जे के पारसा और परहेजगार रहे। गुफ्तार में, किरदार में, अमाल अमल में उलझा हुआ दामन मुस्तफ़ा नहीं देखा। तूने जमीन पैरों के बोसे तो ले लिए, मेरे रसूल पाक का साया नहीं देखा। एक बार मुल्क अरब में खौफनाक अकाल पड़ गया। पूरे मुल्क मन बारिश ना होने से सूखे के हालात पैदा हो गए। ऐसे में मुल्क के बाशिंदों ने काबा शरीफ के मुतवल्ली और सज्जादानशीन अबू तालिब के पास दुआ की दरख्वास्त के लिए पहुंचे। अहले मक्का की फरियाद पर अबू तालिब ने हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अपने साथ लेकर हरमे काबा में गए और आपको दीवार काबा से टेक लगाकर बैठाकर दुआ मांगने में मशगूल हो गए। दुआ के दरमियान हुजूर सल्लल्लाहु वसल्लम ने अपनी अंगुली मुबारक को आसमान की तरफ उठा दिया। एकदम चारों तरफ से काली घटाओं के साथ रिमझिम बारिश शुरू हो गई, जिससे पूरे अरब की जमीन फिर से हरी भरी हो गई और चारों ओर खुशहाली छा गई। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का असल खानदानी पेशा तिजारत व्यापार था। चूंकि आप बचपन में ही चचा अबू तालिब के साथ कई बार व्यापार के सिलसिले में सफ़र फरमा चुके थे, जिससे आपको व्यापारी लेन देन का काफ़ी तजुर्बा भी हासिल हो चुका था। सहाबा किराम का बयान है कि आप व्यापार बहुत ही नर्म दिल से किया करते। व्यापार के दौरान आपकी कभी किसी से तू तू मैं मैं की नौबत नहीं आई। आपको तमाम अहले बाजार अमीन अमानतदार के लक़ब से पुकाराने लगे। हजरत अब्दुल्ला बिन अबिल हमसा सहाबी रजियल्लाहु अन्हु का बयान है कि मैंने आपसे कुछ खरीदो फरोख्त का मामला किया, कुछ रकम अदा कर दी, कुछ बाकी रह गई थी। मैंने वादा किया कि मैं अभी अभी आकर बाकी रकम भी अदा कर दूंगा। इत्तफाक से मुझे तीन दिन तक अपना वादा याद नहीं आया। तीसरे दिन जब मैं उस जगह पहुंचा जहां मैंने आने का वायदा किया था तो आपको उसी जगह मुंतज़िर पाया।
मगर मेरी इस वायदा खिलाफी से आपके माथे पर सिकन तक ना थी। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब जवानी के आलम में पहुंचे तो बचपन की तरह आपकी जवानी भी आम लोगों से निराली थी। आपका शबाब मुजस्सम हया और चाल चलन इज्जत का अनोखा नमूना था। आपकी तमाम जिंदगी बेहतरीन अखलाक व आदतों का खजाना थी। सच्चाई, दयानतदारी, वफादारी, वक्त की पाबंदी, बुजुर्गों की इज्जत, छोटों से प्यार, रिश्तेदारों से मोहब्बत, रहम व सखावत, कौम की खिदमत, दोस्तां से हमदर्दी, अजीजों की गमख्वारी, गरीबों और मुफलिसों की खबर रखना, दुश्मनों के साथ नेक बर्ताव, खुदा की दी हुई नेमतों को बरकरार रखना व उनका नुकसान ना पहुंचाना, गरज की तमाम खसलतों और अच्छी अच्छी बातां में आप इतनी बुलंद मंजिल पर पहुंचे हुए थे कि दुनिया के बड़े से बड़े इंसानों के लिए वहां तक रसाई तो क्या इसका तसव्वुर भी मुमकिन नहीं है। इसलिए आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं, आप कम बोलना, फजूल बातों से नफरत करना, मोहब्बत के साथ दोस्तों व दुश्मनों से मिलना, हर मामले में सादगी और सफाई के साथ बात करना पसंद फरमाते। आप हिर्स, तमा, दगा, फरेब, झूठ, शराबखोरी, बदकारी, नाच गाना, लूटमार, फुहश गोई, इश्कबाजी इन तमाम बुरी आदतों से नफरत करते। जबकि अरब में उस दौरान जहालियत का दौर था। आपका किरदार अरब में दूर दूर तक मशहूर हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ जब 25 वर्ष की हुई तब आपका पहला निकाह मक्का शरीफ की बहुत ही मालदार व खूबसूरत खातून हजरत बीबी खदीजा रदियल्लाहु अन्हा आपकी पाकीजगी को लेकर मक्का के लोग आपको ताहिरा के नाम से पुकारते थे से हुआ। निकाह के वक्त बीबी खदीजा रदियल्लाहु अन्हा की उम्र शरीफ 40 वर्ष थी। बड़े बड़े सरदारान कुरैश उनके साथ अक़्दे निकाह के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन उन्होंने सबके पैगामों को ठुकरा दिया। मगर हुजूर अक़दस के पैगम्बराना अखलाक व आदत को देखकर और आपके हैरत अंगेज हालात को सुनकर यहाँ तक कि उनका दिल आपकी तरफ माइल हो गया कि खुद ब खुद उनके कल्ब में आपसे निकाह की रग़बत पैदा हो गई। आपके निकाह के दौरान चचा अबू तालिब के अलावा हजरत बीबी खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के चचाजात भाई वरका बिन नौफल यहूदी ने खड़े होकर शानदार खुतबा पेश किए। जब हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुकद्दस जिंदगी का चालीसवां साल शुरू हुआ तो अचानक आपकी जात अक़दस में एक नया इनकलाब रूनुमा हो गया। आप एकदम तन्हाई पसंद हो गए। आप में अकेले तन्हाई मन बैठकर खुदा की इबादत करने का ज़ौक़ व शौक़ पैदा हो गया। आप अक्सर अपना वक्त गौर व फिक्र में गुजारते थे। आपका ज़्यादातर वक्त ज़िक्र इलाही में गुजरता था। आप दिन रात खालिक कायनात सृष्टि के रचयिता की जात व सिफात विशेषणों के तसव्वुर में मुस्तगरक ध्यान मग्न और अपनी कौम के बिगड़े हुए हालात के सुधार और इसकी तदबीरों उपचार के सोच विचार में मसरूफ़ रहने लगे।
और इन दिनों में एक नई बात यह भी हो गई कि आपको अच्छे अच्छे ख्वाब स्वपन नजर आने लगे और आपका हर ख्वाब इतना सच्चा होता कि आप ख्वाब में जो कुछ देखते उसकी ताबीर सुबह सादिक की तरह रोशन होकर जाहिर हो जाया करती थी। मक्का मुकर्रमा से तकरीबन तीन मील की दूरी पर जबल हिरा नामी पहाड़ी के ऊपर एक गार गुफा है, जिसको गारे हिरा कहते हैं। गारे हिरा वो जगह है जहां हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने नबूवत के दौरान खुदा की इबादत की। साथ ही इसी गार में आप पर कुरान पाक नाजिल हुआ। आप अक्सर कई कई दिनों का खाना पानी साथ लेकर उस गार के पुरसुकून माहौल के अंदर खुदा की इबादत में मसरूफ़ रहा करते थे। जब खाना पानी ख़त्म हो जाता तो कभी खुद घर पर आकर ले आते और कभी हजरत बीबी खदीजा रजियल्लाहु अन्हा खाना पानी गार में पहुंचा दिया करती थी। आज भी यह नूरानी गार अपनी असली हालात में मौजूद है। बता दें कि आपके दादाजान अब्दुल मुत्तलिब अपने ज़माने में इस गारे हिरा में खाना पानी साथ लेकर जाते और कई कई दिनों तक खुदा की इबादत में मसरूफ़ रहा करते थे। आपके दादाजान रमजान शरीफ के महीने में अक्सर गारे हिरा में एहतिकाफ़ किया करते थे और खुदा के ध्यान में गोशा नशीन रहा करते थे।